करोना वाइरस के चलते ग्रीन जोन बिलासपुर में लगे कर्फ्यू के बीच जहां नई छूट में शराब के ठेके खुलने की पर्मीशन प्रशाशन द्वारा दी गई है तो वहीं कर्फ्यू के बीच सराब तसकर सकरिय नजर आ रहे हैं मामला विलासपुर जिला के जंडूता विधान सभाक्षेतर के गिडवी का है जहां सुरक्षा साखा द्वारा चेकिंग के दोरान एक टेंपू से देशी सराब की 76 पेटियां बरामत की गई वहीं इन पेटियों में हिमाचल वह पंजाब एकसाईज की 912 देशी शराब की बोटलें भी बरामत की गई जंडूता पुलीस द्वारा शराब की पेटियों को कबजे में लेकर यवक को गिरिफतार कर लिया गया है बिलासपुर जिला के DSP संजे शर्मा ने बताया कि गेडवी में सुरक्षा शाखा द्वारा टेंपू की चेकिंग की गई तो 76 पेटियां देशी शरामत की बरामत की गई और जब टेंपू चालकग गगन जोकी जमूही का रहने वाला है उससे परमिट मांगा गया तो उसने ओवर राइट किया हुआ परमिट दिखा लिया जिसके बाद चेकिंग के दोरान हिमाचल वा पंजाब एकसाइज की देशी शराब की बोटलें बरामत की गई जिससे सुरक्षा साखावा जहंडूता पुलीज ने सीज कर दिया है और यूवक को भी गिरफतार कर एकसाइज एक्ट की तैट कारवाई शुरू कर दिया है आखर इतनी मात्रा में पंजाब की प्रतिबंदित देशी शराब जिले में कैसे पहुंचे पिछले कल हमारी सु तो उनने कारी को डिसेप्ट किया एक टैपू था जिसका नंबर एक टैइस भी एट जिरो थी टू है वहां उसमें लिखा कि काफी ज़गा शराब यहारी मांत्रा में लोड थी तो उन्हें शक होने पे उसकी तलाशी के लिए उन्होंने तदकाल संपर्क भी किया थाना जि पूलिस की टीम भी वहां उक्के पे पहुँच गई और जब इस टैपू को चेक किया तो इसके अंदर जो है वह च्छेतर पेटी हैं जो है जो है जो है जेसी सराव की जो भीविन मांका की है जो मौजूद पाई गई इस राम में कोई साव ऐसी ही है जो पंजाब के यह और जो है इसमाचल में जिसकी से प्रॉयक्टिट है और इस वारे में जो टैपू मालिक था जिसका नाम गगनकुमार निवासी जुमुई कैसी जो है जिलूता जब उससे पूछा गया तो उसने जो है पूछ पर्मिट वेच लिए और जो पर्मिट को चेक किया तो उसमें काफ तो इस दर्म में थाना जुनुत्ता में धारा 391A XAZ के अंतरकत मुगदमा अंदर्द कर दिया गया है और सारी शराप को जो गाड़ी साहिट कबजा में लिया गया है तताव्युक्त को उसमें राउंड़ अप कर दिया है इस मामने में जो है वो गहन जान चल रही है कितनी भारी मत्रे में जो शराप है यह कहां से आई और यह कब से जो है धंदा हो रहा था